क्लिक करो Subscribe बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने Application के अंदर राउंडेड बटन कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो जैसे आप देख सकते हो, आप साइन अप के स्क्रीन पे, लॉगिन के स्क्रीन पे इस टाइप के राउंडेड बटन कैसे क्रिएट कर सकते हो, तो वो चीज़ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये राउंडेड बटन का ऑप्शन आपको है ना kodular के अंदर नहीं मिलता। आप कोई भी बटन को ड्रैग करके यूज़ करते हो तो इसके अंदर शेप में आपको चार अलग अलग शेप मिल जाते हैं, पर इस टाइप का शेप नहीं मिलता है। तो ये शेप आपको कैसे क्रिएट करना है तो इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे तो बहुत सारी लॉगिन और साइन अप की स्क्रीन है, तो इसमें राउंडेड बटन यूज़ किए गए। तो इस टाइप के आप राउंडेड बटन बना के अपने Application को और भी प्रोफेशनल बता सकते हो, जो कि बना सकते हो। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि ये kodular के अंदर किस किस टाइप के शेप मिलते हो और आप किस टाइप का बना सकते हो। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि kodular के अंदर चार शेप मिलते हैं। आप बटन की डिज़ाइन जो कि चार अलग अलग टाइप से कर सकते हो। तो आप देख सकते हो, आपको मेरे मोबाइल स्क्रीन दिखती रहेगी। तो इसके अंदर जो ब्लू कलर में सबमिट बटन मैंने बनाया हुआ है, ये है राउंडेड बटन, जो कि ये मैंने क्रिएट किया है। और ये कैसे क्रिएट करना है वो मैं आगे बता दूंगा। और नीचे आप रेड कलर का बटन देख सकते हो, ये सारे रेड कलर के बटन के अलग अलग चार शेप मिल जाते हैं, जो कि आप बटन को ड्रैग करके इन चार शेप में आप डिज़ाइन कर सकते हो, जो कि एक है ओवल शेप और एक आप देख सकते हो रेक्टेंगुलर, एक डिफॉल्ट और एक हल्का सा राउंडेड शेप है। तो ये चार ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। तो ऊपर जो मैंने बनाया हुआ है ब्लू कलर का सबमिट बटन, जो कि पूरी तरह राउंडेड है, साइड में से आप देख सकते हो। तो ये kodular में कैसे बनाना है, तो चलो हम चल जाते हैं डायरेक्ट kodular की वेबसाइट पे और मैं आपको बता देता हूँ ये कैसे क्रिएट करना है। kodular की वेबसाइट पे जाने के पहले मैं बता देता हूँ, आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए। मैं बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ, जैसे आप देख सकते हो मेरे वीडियो सेक्शन में जाके ईमेल वेरिफिकेशन, कलर ग्रेडियंट और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो, तो जिससे आप अपना Application और भी बेहतर और अच्छा बना पाए। और नीचे बेल आइकन दो, इस पर भी क्लिक कर दीजिए, तो जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आप देख सकते हो मैं आ गया हूँ kodular की वेबसाइट पे। इधर एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ, उसका नाम रख देता हूँ मैं राउंडेड बटन। तो देख सकते हो मेरा प्रोजेक्ट ओपन हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल है राउंडेड बटन क्रिएट करना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे कि इधर आप देख सकते हो कार्ड व्यू लिखा हुआ है, इस कार्ड व्यू के थ्रू हम बटन क्रिएट करेंगे और ये कार्ड व्यू के थ्रू ही हम राउंडेड बटन बनाएंगे। तो बहुत ही सिंपल है, इसको आपको इधर ड्रैग कर लेना है। इसको ड्रैग करने के बाद में आपको इसे सेंटर में कर लेना है। तो इधर आप देख सकते हो स्क्रीन पे क्लिक करोगे, नीचे स्क्रॉल करोगे तो इधर आपको दिख जाएगा सेंटर में करने का ऑप्शन। तो इधर आप देख सकते हो लेफ्ट लिखा है, तो इसको आपको सेंटर में कर देना है अलाइनमेंट, और इधर भी सेंटर में कर देना है अलाइनमेंट। तो अब ये स्क्वायर शेप में दिख रहा है, इसे आप राउंडेड कैसे करोगे, तो सबसे पहले आपको इसका कलर चूज कर लेना। तो इधर मैं कलर कर देता हूँ जैसे लाइट ब्लू कलर, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था डेमो के टाइम पे, तो वो कलर आपको चूज कर लेना है। इसके बाद में आप देख सकते हो इधर आपको देखने को मिलेगा पेडिंग, और इधर आप देख सकते हो बटन पैडिंग, लेफ्ट पैडिंग और राइट पैडिंग, और आप देख सकते हो टॉप पैडिंग। तो ये क्या होता है ये मैं आपको लाइव टेस्ट में बता दूंगा। इधर आप देख सकते हो कॉर्नर रेडियस, यही होता है मेन इंपॉर्टेंट चीज। तो इसके थ्रू ही हमारा बटन राउंडेड होता है। तो इसका भी देख सकते हो कॉर्नर रेडियस आपको दिख रहा है टू और एवोल्यूशन दिख रहा है आपको टू। तो ये दोनों क्या चीज़ है ये हम लाइव टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं इसे लाइव टेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो आपको मेरी मोबाइल स्क्रीन दिखती रहेगी। तो ये बहुत ही नॉर्मल सा भी बॉक्स दिख रहा है। तो इसको आपको क्या करना है, इधर आप देख सकते हो इसका जो अलाइनमेंट है इसको आपको सेंटर में कर देना है। ये कौन सा अलाइनमेंट है, इधर आप देख सकते हो इस कार्ड व्यू के अंदर आप एक लेबल ड्रैग करोगे, जैसे कि आपने मेरा मोबाइल स्क्रीन दिखा था, इसके अंदर सबमिट लिखा होता, तो इसके अंदर आपको टाइप कर देना जो भी आपका बटन का नाम है सबमिट। फॉर एग्जांपल मैं सबमिट लिख देता हूँ, ये मैंने सबमिट लिख दिया। और उसके बाद में इस कार्ड व्यू का जो कि हाइट और विड्थ आपको सेट करना पड़ेगा, तो नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको हाइट कर देना है एट से नाइन परसेंट, फॉर एग्जाम्पल मैं एट परसेंट कर देता हूँ, और इसका विड्थ फॉर एग्जाम्पल मैं थर्टी परसेंट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरे मोबाइल स्क्रीन अगल बगल में आपको दिख रही है, तो इसका विड्थ और भी मैं ज़्यादा कर देता हूँ फोर्टी परसेंटेज, और इसका हाइट मैं जो कि ज़्यादा कर देता हूँ करीबन फिफ्टीन परसेंट, टेन परसेंटेज। तो अभी भी ये बटन जैसा नहीं दिख रहा, पर इसको बटन जैसा डिज़ाइन देना पड़ेगा। तो इधर आप देख सकते हो सबमिट का ऑप्शन है, इसको आपको कलर कर देना है जो व्हाइट कलर। व्हाइट कलर होने के बाद में आप देख सकते हो अभी ये थोड़ा थोड़ा बटन जैसा दिखने लगा है। अब इसको करना है राउंडेड, तो राउंडेड करना बहुत ही सिंपल है। इधर आपको जैसे कि मैंने बताया था इस कार्ड व्यू को पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको देख सकते हो कॉर्नर रेडियस का ऑप्शन है। इस ऑप्शन पे मैं जैसे कि ना टेन टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हो बगल से आपको चेंजेस देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो ये चेंजेस हो गया। और इधर मैं ट्वेंटी टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हो ये हमारा राउंडेड बटन बन गया। अब इसके अंदर जो आप देख सकते हो ये लेबल है, लेबल की साइज छोटी दिख रही है, तो इसको आपको लेबल की साइज़ कर देना है ट्वेंटी। तो ये देख सकते हो ये आपका लेबल का साइज़ ट्वेंटी हो गया। तो आप देख सकते हो ये लेबल की साइज़ बड़ी हो गई और इसे फॉन्ट करना है तो ये आप देख सकते हो इसका जो बोल्ड भी फॉन्ट हो गया। तो ये हमारा राउंडेड बटन क्रिएट हो गया है। और इधर आप देख सकते हो कॉर्नर रेडियस में आपको दिखा देता हूँ, ये हमने जो कार्ड व्यू को लिया हुआ है इसका कॉर्नर रेडियस मैं 25 कर देता हूँ तो जिससे और भी ज़्यादा राउंडेड हो जाएगा। तो आप देख सकते हो अब और भी ज़्यादा राउंडेड हो गया। अब हम बात करते हैं कंटेंट पेडिंग बटन। तो ये कंटेंट पेडिंग बटन क्या होता है, तो जैसे कि मैं इसमें 20 टाइप करता हूँ तो जैसे आप देख सकते हो 20 टाइप करूँगा तो नीचे साइड से सबमिट ऊपर खसक गया। तो नीचे से जो कि स्पेस है 20% की स्पेस हो जाएगी और ऊपर साइड में जो कि स्पेस कम हो जाएगी। तो इधर मैं वापस से 8 कर देता हूँ। और इधर आप देख सकते हो लेफ्ट साइड का पैडिंग मतलब क्या होता है, जैसे कि लेफ्ट साइड से जो सबमिट है ज़्यादा राइट साइड में आ जाएगा। तो जैसे कि मैं इधर ट्वेंटी टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हो जो कि राइट साइड में सबमिट खसक गया। और इधर मैं वापस से 8 कर देता हूँ और इधर आप देख सकते हो सेम टू सेम राइट वाला भी इधर मैं 20 टाइप करूँगा तो राइट साइड से लेफ्ट साइड में सबमिट खसक जाएगा। तो आप देख सकते हो इधर मैं फिर से 8 टाइप कर देता हूँ और इधर आप देख सकते हो ऊपर से नीचे खसक जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं इधर 20 टाइप करता हूँ तो आप देख सकते हो सबमिट ऊपर से नीचे आ गया। तो इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको एक कॉर्नर दिख रहा है इसे आपको चेंज करना है। और इधर एवोल्यूशन का मतलब क्या होता है, तो इधर आप मोबाइल स्क्रीन पे देखोगे तो हल्का सा आप देख सकते हो इसके अंदर नीचे शेडो देखने को मिलेगा। इधर मैं जीरो कर देता हूँ तो एकदम सिंपल सा बटन आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो नीचे शेडो देखने को नहीं मिलेगा। तो आप चाहो तो ऐसा एकदम सिंपल रखना चाहते हो, प्लेन रखना चाहते हो तो, तो भी रख सकते हो। और आप चाहो तो हल्का सा आपको शेडो दिखना चाहिए तो आप देख सकते हो इधर वन टाइप कर देना और थोड़ा और ज़्यादा दिखना चाहिए इधर टू टाइप कर देना, तो आप देख सकते हो जिससे आपका थोड़ा ही प्रोफेशनली बटन जैसा दिखेगा। तो इस तरह आप अपना राउंडेड बटन क्रिएट कर सकते हो और इसका विड्थ आप जितना चाहो उतना कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इधर 40 है तो 50 कर देता हूँ तो ये मैंने 50 कर दिया। और फॉर एग्जांपल मैं आपको नॉर्मल बटन दिखा देता हूँ, ये मैं नॉर्मल बटन को ड्रैग कर देता हूँ, इन दोनों के बीच में थोड़ा सा स्पेस बना देता हूँ और इसके अंदर क्या क्या शेप मिलते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो नॉर्मल बटन का कलर मैं कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल इधर मैं येलो कलर कर देता हूँ, येलो थोड़ा अच्छा कलर नहीं दिख रहा है तो इधर मैं कर देता हूँ ये ऑरेंज कलर में कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये मैंने ऑरेंज कलर कर दिया। इसके बीच में जो स्पेस है इसकी हाइट थोड़ी सी मैं बढ़ा देता हूँ जिससे आपको प्रॉपर तरीके से दिखे। तो आप देख सकते हो ये मैंने बटन कर दिया और इसका जो विथ मैं ज़्यादा बढ़ा के ट्वेंटी कर देता हूँ। ये मैंने इसका देख सकते हो जो कि फॉन्ट का साइज़ ट्वेंटी कर दिया। अभी इसका शेप मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या शेप मिलता है, जो कि नॉर्मल बटन आप ट्रैक करके आप क्रिएट करते हो। तो ये सबसे पहला जो कि डिफ़ॉल्ट शेप है वो इधर मैं बटन पे क्लिक करता हूँ तो इधर आप देख सकते हो नीचे शेप में आप देख सकते हो ये डिफ़ॉल्ट था। और अभी देख सकते हो राउंडेड पे क्लिक करता हूँ तो ये बस इतना सा राउंडेड होता है, जैसे कि ऊपर मैंने सबमिट बटन बनाया अब इतना राउंड नहीं होता है। और उसके बाद में आप देख सकते हो जो कि एक रेक्टेंगुलर शेप दिखता है जो कि एकदम प्रॉपरली रेक्टेंगल कर देगा आपके बटन को, जो कि साइड से थोड़े भी कर्व नहीं रहेंगे। और आप देख सकते हो ओवल शेप में जो कि आपका ओवल शेप दिखता है। तो ये चार ऑप्शन मिलते हैं, तो इसके वजह से आप राउंडेड बटन क्रिएट नहीं कर सकते हो डायरेक्ट जो कि नॉर्मल बटन को। तो इस तरह आप अपने Application के अंदर राउंडेड बटन क्रिएट कर सकते हो। अब ये तो बटन बन गया, डिज़ाइन बन गई, पर ये वर्क भी करना चाहिए। तो ये वर्क कैसे करेगा वो भी चीज़ है। तो इधर आप देख सकते हो, इधर आप इस कार्ड व्यू पे क्लिक करोगे तो इधर फुल क्लिकेबल का ऑप्शन दिखेगा, तो इसे फुली क्लिकेबल पे क्लिक कर देना है। तो ये सेम टू सेम बटन की तरह वर्क करेगा। अब ये कैसे वर्क करेगा जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर मैं एक और स्क्रीन ऐड करता हूँ, स्क्रीन टू नाम रख देता हूँ और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन टू ओपन हो गई है। और इधर आप देख सकते हो जैसे कि मैं वापस से स्क्रीन वन पे आ जाता हूँ। स्क्रीन वन पे आने के बाद ब्लॉक सेक्शन में आता हूँ, तो जैसे आप देख सकते हो बटन पे हम क्लिक करते थे तो व्हेन क्लिक ऑन बटन ये वाला आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सेम टू सेम इस कार्ड पे क्लिक करेंगे तो व्हेन क्लिक ऑन कार्ड तो ये वाला आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप रजिस्टर करा रहे हो, साइन अप करा रहे हो, जो भी टास्क आगे दे रहे हो तो इस हिसाब से आप इस ये ब्लॉक लगा सकते हो। और इधर मैं डिजाइनर पार्ट में आता हूँ, इधर मैं कार्ड में आता हूँ, इसे फुली क्लिकेबल में हटा देता हूँ। और हटाने के बाद में भी आप देख सकते हो तो फिर भी आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, पर ये क्लिकेबल नहीं रहेगा, मतलब यूजर इस पर क्लिक करेगा कुछ भी एक्शन नहीं होएगा। आप देख सकते हो ये कार्ड पे देख सकते हो ये क्लिकेबल का ऑप्शन मिलेगा, पर कुछ भी एक्शन नहीं होएगा। तो इसके लिए आपको ये चीज़ ध्यान रखना, ये कार्ड पे आप क्लिक करोगे तो इसे फुली क्लिकेबल करना, तो यूज़र इस पर क्लिक करके मतलब पूरा बटन की तरफ फंक्शन करेगा, जो कि बटन की तरफ वर्क करेगा। तो इसे आप जैसा चाहे वैसा कलर दे सकते हो आपके इंटरफेस आपके डिज़ाइन के हिसाब से, जिस हिसाब से आप अपना Application क्रिएट कर रहे हो। तो आई होप आपको समझ में आ गया रहेगा राउंडेड बटन कैसे क्रिएट करना है। तो आपको इसकी AIA file चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बहुत ही सिंपल था, फिर भी आपको इसकी AIA file चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपको ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए। और मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाए हुए, तो आप मेरे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके ऐसे और भी वीडियो देख सकते हो। नीचे बेल आइकन दिया है उस पर भी क्लिक कर दीजिए, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो thank you so much for watching this video.